36 गड़ की राजधानी रायपूर में चलानी कारिवाई से परेशान बड़ी संख्या में ओटो चालकों ने ग्री मंत्री तामरद्वज साहू के बंगले का गहराव कर दिया ओटो चालकों का रोप है कि काखजात परमिट होने के बावजुद पुलिस ने सेक्र ओटो चालकों का अचलान बनाया है ग्री मंत्री तामरद्वज साहू बंगले में नहीं थे लेकिन उनसे मिलने की जित पर ओटो चालक बाहर ही बैठे हुए हैं ओटो चालकों की मांग है कि ग्रामिंड परमिट को शहरी परमिट में तब्दिल किया जाए ओटो चालकों का कहना है कि 36 गड़ बनने के बाद ओटो को लेकर शासन ने कोई भी नीती आज तक नहीं बनाई है यहाँ पर जो भी अधिकारी आए है वो अपना भर्रा शाही चला कर नियम बना कर गए है परमिट जो होते हैं दो अधार पर होते हैं पहला नगर पंचायत का दूसरा नगर निगम का नगर निगम के परमिट को इन्होंने ग्रामिंड नाम से 2012 में चालू किया था हम लोगों ने यह मांग की थी कि जो गाडियां उनका कहना है कि 12,000 से लेकर 27,000 तक का चलान काट रही है जो कि उचित नहीं है पूरा उटो संग इसको लेकर अंदोलंतरत है ट्रैफिक एडिशनल एस्पीर से बात जब हुई तो उन्होंने कहा कि आदेश गरह मंतरी का है और उन्होंने कहा है कि आप कारवाही कीजिए किसी की सुनने के अवशक्ता नहीं है इसी के चलते अपनी मांग को लेकर मंतरी के पास आए हैं और इन सारी समस्याओं से अवगत करवाया जाएगा 2014 में इस विश्यों को लेकर बरा अंदोलन किया गया था उसके बाद एक संयुक बैठक प्रशासन के साथ हुई थी उसमें ततकालिन आटियों ने गलती सविकार की और कहा था कि ग्रामिन परमिट नाम की कोई चीज नहीं होती पूर्व आटियों की यह गलती है जिसको सुधारा जाएगा जिनको परमिट जारी कर दिया गया है उस पर कारेवाही नहीं की जाएगी लेकिन तेन साल मामला शांत रहने के बाद कल यातायात पुलिस जिसको लूट पाट का अवसर नहीं मिल रहा था वह मोका पाकर कल से ग्रामिन परमिट के नाम पर प्रतारिट कर रही है पुरानी होती है अगर वो चेंज करना चाहे तो पुरानी परमिट नहीं गाडियां पर लागू कर दिया जाए अगर कुछ अधिकारियों के चलते वह नियम यहां लागू नहीं किया गया है इसका फायदा उठाकर कल से यहां की यातायाद पुलिस ओटो चालकों के उपर बड़े बड़े चलान ठोक रही है एसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बचन पर क्लिक कर बेल आइकोन को दबाए